पिछले वीडियो में मैंने टाटा स्टील की तरफ से जूनियर इंजीनियर की जो बम्पर वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर ट्रेनी जेईटी की, उसके बारे में आपको बताया था डिटेल्स में। अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो उसका जो लिंक है मैं कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दे दूंगा या डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको देख लीजिएगा। इसमें diploma B B tech fresher वालों के लिए वैकेंसी है। डिप्लोमा बी बी टेक अगर आप लोग mechanical, electrical, electronics, instrumentation, metallurgy, ceramic, chemical और सिविल से कर रखे हैं, थ्री ईयर का या फोर ईयर का बी बी टेक या डिप्लोमा, तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और इसके रिलेटेड कैसे इसको अप्लाई करना है अभी आगे मैं आपको इस वीडियो में दिखा करके बताऊंगा स्टेप्स स्टेप्स आपको, तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखेंगे तो सभी कुछ आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। उसके बाद आप लोग जाइएगा अप्लाई करने के लिए, जो भी लिंक्स है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। टेलीग्राम चैनल पर भी आपको मिल जाएगी, ज्वाइन होकर के लिए उसका भी लिंक आपको कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसका क्या सिलेबस या एग्जाम पैटर्न रहने वाली है, अगर आप जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, ताकि मैं आपको सेपरेट वीडियो इससे रिलेटेड जो सिलेबस और एग्जाम पैटर्न है उस पर मैं बना दूंगा, तो उसको देख करके आसानी से आप उसको समझ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा अप्लाई ऑनलाइन के नाम से, उस लिंक पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे टाटा स्टील के ऑफिशियल वेबसाइट, जहाँ से ये ऑनलाइन अप्लाई होता है। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए, आप लोग अगर इसको पढ़ना चाहते हैं तो इसको पढ़ लीजिएगा, और नहीं पढ़ना चाहते तो आप लोग को बेसिक से स्टेप्स जो भी फिल करना है सभी कुछ आपको यहाँ पर फिल करना है। पहले रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन जैसे आपका कंप्लीट हो जाता है फिर आप लॉगिन करके यहाँ से आप लोग अपना लॉगिन करके फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन में आपको अपना नेम ऑफ द कैंडिडेट, जो भी आपका नाम है, जो भी सर्टिफिकेट में एज it is आपको यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर कंफर्म कर देना है, फिर से इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको गार्जियंस मोबाइल नंबर मांगा गया है, जिसमें कि आप अपना ही दूसरा नंबर डाल सकते हैं या अपने मम्मी पापा का यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद आपसे कैंडिडेट मेल आईडी, आपका जो भी पर्सनल मेल आईडी है जिस पे आपका परमानेंट हो, जिस पे मेल आएगा आपको इनसे रिलेटेड। उसके बाद आपको दोबारा मेल आईडी इंटर कर देना है। कैंडिडेट टाइप यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर से ध्यान से भरिएगा। इसमें आपको यहाँ पर तीन चार ऑप्शन आएंगे, जिसमें कि पहला ऑप्शन है non employ ward Jharkhand and Odisha only. आपको मैंने जो वीडियोस बनाया था उसमें मैंने आपको बताया था कि एक झारखंड के लिए पीडीएफ है, एक ओडिशा के लिए पीडीएफ है और एक पैन इंडिया के लिए पीडीएफ है। तो अगर आप लोग झारखंड और उड़ीसा से बिलोंग करते हैं तो इसको वाले सिलेक्ट कीजिएगा, और अगर आप लोग झारखंड उड़ीसा के अलावा किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप लोग ये पैन इंडिया वाले सिलेक्ट कीजिएगा, फ्रेशर हैं उस केस में। अगर आप टाटा स्टील में पहले से काम करते हैं तो इस वाले ये नीचे में दो जो ऑप्शन है, एम्प्लॉय वार्ड या registered relationship of Tata steel, इसको चूज कीजिएगा। तो अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं और झारखंड उड़ीसा के अलावा किसी दूसरे स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपको ये दूसरा नंबर वाला ऑप्शन चूज़ करना है, non employ ward pan India. और नीचे में आपको यहाँ पर जनरेट ओटीपी का ऑप्शन दिखेगा, इस पर बाद आपको जनरेट ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने में आएगा, जिसमें फिर से आपको कैप्चा डालने के लिए बोला जाएगा। तो यहाँ पर आपको कैप्चा डाल देना है और नीचे में आपको सबमिट का ऑप्शन दिखेगा, सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा तो आपके ईमेल पर एक ओटीपी जाएगा, उसको आपको यहाँ पर एंटर करके सबमिट कर देना है। अगर आपका ओटीपी सही होगा तो आपका जो ओटीपी वैलिडेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा कि kindly use OTP received on your email. तो आप अपना ईमेल चेक कीजिए, जो भी ईमेल डाले हैं वहाँ पर ओटीपी गया होगा।
नहीं जाता है तो थोड़ा देर वेट कर लेना है आपको, थोड़ा देर में आपके ईमेल पर ओटीपी चला जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इंटर ओटीपी का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको अपना जो भी ओटीपी है इंटर कर देना है और वैलिडेट ओटीपी यहाँ पर दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अगर आपका ओटीपी सही होगा तो यहाँ पर वैलिडेट सक्सेसफुली इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा, फिर ओके पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर डिक्लेरेशन का फॉर्म दिखेगा, यहाँ पर आपको I agree वाले पर चेक बॉक्स पर चेक कर देना है। नीचे में यहाँ पर आपको कैप्चा का फॉर्म दिखेगा, कैप्चा एज it is यहाँ पर डाल देना है और नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिखेगा, सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको पहले बता देता हूँ ताकि आपको बाद में परेशानी ना हो। इसमें देखिए मोबाइल से अगर आप लोग फॉर्म फिल करोगे तो आपको दिक्कत होगी, अप्लाई नहीं होगा, सबमिट नहीं होगा, आपको सबमिट का बटन दिखेगा ही नहीं, तो आप उस पर क्लिक कैसे करोगे। तो आपको क्या करना है, किसी लैपटॉप या पीसी से इस फॉर्म को फिल करना है। मोबाइल से फिल करोगे तो आपको सबमिट का ऑप्शन नहीं दिखेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको दूसरा प्रॉब्लम ये है कि आप लोग अगर बीच में कहीं पर भी इंटरप्ट होता है या बीच में अगर आप रिफ्रेश करते हो तो ये फॉर्म फिर से आपको शुरू हो जाएगा। उसके बाद इस पर ईमेल एड्रेस पर ना पासवर्ड आता है और ना यूज़र आईडी आपको जब भी दिखेगा उसको स्क्रीनशॉट लेकर के रख लेना है, लॉग आउट नहीं करना है। आपको एक ही बार में सभी कुछ जमा करके रखना है, जो भी आपका फ़ोटो है, डॉक्यूमेंट्स है, सभी कुछ पहले से रखना है, क्योंकि बाद में अगर उसको करने जाओगे तो फिर आप लोग इस फॉर्म को लॉगिन नहीं कर पाओगे, क्योंकि लॉगिन के लिए पासवर्ड जो है वो पासवर्ड ईमेल पे अभी आ ही नहीं रहा है। तो आपको एक ही बार में सारा स्टेप सभी कुछ करते जाना है ताकि आपको बाद में फिर से लॉगिन करने की ज़रूरत ना पड़े। इनकेस अगर आपका लॉगिन इंटरप्ट हो जाता है, अगर आप फॉरगॉट पासवर्ड करोगे यूजर आईडी या पासवर्ड, तो इसमें आपको अपना ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर डाल करके ये फॉरगॉट करना होता है। लेकिन जब फॉरगॉट करोगे तो भी इसका जो ईमेल आईडी का पासवर्ड है वो आपके ईमेल पर नहीं आता है। तो ये इसमें अभी प्रॉब्लम है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो इसका सोल्यूशन यही है कि आपको एक ही बार में सभी स्टेप्स करते जाने हैं ताकि आपको कहीं भी इंटरप्शन ना हो। मैं आपको आगे लैपटॉप के स्क्रीन पे लेकर चलता हूं और वहां पर आपको सभी कुछ दिखाता हूं स्टेप बाय स्टेप्स अप्लाई करके। उसके बाद यहां पर आपको सबमिट का ऑप्शन दिखेगा, सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद अलर्ट का ऑप्शन दिखेगा, इसमें आपको ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर पढ़ सकते हैं। उसके बाद ओके का इंटरफेस पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा, जिसमें कि आप लोग अपना यहाँ पर डिटेल्स जो भी फिल किए थे सभी आ जाएगा। आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली का मैसेज आएगा, जिसमें कि आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा रहेगा। आपको बैक नहीं करना है, क्लोज नहीं करना है, पहले सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट लेकर के रखना है, क्योंकि ये रजिस्ट्रेशन नंबर बाद में फिर ईमेल पर भी नहीं आता है। तो यहाँ से उसका रजिस्ट्रेशन नंबर का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और यहाँ पर लिखा गया है कि आपके ईमेल आईडी पर भेजा जाएगा लेकिन भेजा नहीं जाता है, तो आपको वेट कर लेना है। अगर आपके ईमेल आईडी पर आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा कि आपके ईमेल पर आता है कि नहीं आता है। उसके बाद आपका जो भी यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स था इसको सभी कुछ यहाँ पर देख लीजिएगा अच्छे से। उसके बाद यहाँ पर आपको गो टू एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना है।
आपको यहाँ पर लॉगआउट नहीं करना है। लॉगआउट करोगे तो यहाँ से उसके बाद आप लोग लॉगिन नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको गो टू एप्लीकेशन फॉर्म पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने में जो भी बेसिक से स्टेप्स आएंगे सभी ओपन होकर के आ जाएंगे। यहाँ से बारी बारी करके सभी कुछ को आपको फिल करना है, जिसमें कि आपको पर्सनल डिटेल्स, एजुकेशनल डिटेल्स, उसके बाद आपका अपलोड स्कैंड कॉपीज ऑफ जो भी डॉक्यूमेंट्स है, फोटो है, सभी कुछ आपको यहाँ पर अपलोड करने होंगे। जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पर आपको दिखेगा आपका एप्लीकेशन नंबर रहेगा, उसके बाद नेम ऑफ द कैंडिडेट रहेगा, जेंडर सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद आपका जो भी कम्युनिटी है उसको सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पे ये कोई गवर्नमेंट जॉब्स नहीं है, इसीलिए यहाँ पर एस सी, एस टी और जनरल का ऑप्शन आ रहा है। अगर आप एस सी, एस टी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर डालिए। उसके बाद जो भी कैटेगरी आपका है सभी जनरल में आएंगे, आप जनरल यहाँ से सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको डोमिसाइल सेलेक्ट करना है, जो भी आपका डोमिसाइल हो, अगर आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं उसको यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपका यहाँ पर जो भी कम्युनिकेशन एड्रेस है, टाउन सिटी है, पिन कोड है, डिस्ट्रिक्ट है, स्टेट है, सभी कुछ आपको यहाँ पर चूज़ कर लेना है। आपका फादर्स नेम का आपसे पूछा जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आपसे पूछा जाएगा, सभी कुछ आपको यहाँ पर फिल करके सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट आएगा क्वालिफिकेशन डिटेल्स का, जिसमें अगर आप डिप्लोमा किए हैं कि बी बी टेक किए हैं उसको यहाँ से सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद किस इंस्टीट्यूट से किए हैं उसको यहाँ पर नाम उसका टाइप कीजिए। क्वालिफिकेशन स्टेटस में आप पास हैं कि एपियर हैं, आप उसको सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर मार्क ऑब्टेन कितना आपको मार्क आया परसेंटेज में यहाँ पर डाल दीजिएगा। उसके बाद जो भी आपका ब्रांच है यहाँ पर civil, mechanical, electrical, electronics, instrumentation, ceramic, metallurgy, जो भी आपका ब्रांच है उसको सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टेट जो भी आपका जहाँ पर आप सेंटर देंगे टेस्ट का, दो यहाँ पर प्रीफरेंस चूज कर सकते हैं, जहाँ पर आप इसमें देख सकते हैं। मैं वीडियो को आप लोग पॉज कर लीजिएगा या आप लोग स्लो करके देख सकते हैं। इसमें बहुत सारे सिटीज़ दिए गए हैं, तो जो भी आपका नियरेस्ट सिटीज़ हो उसको यहाँ से प्रेफरेंस वन और प्रेफरेंस टू में सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका नियरेस्ट हो, जहाँ पर आप अपना एग्जाम देना चाहते हैं, जहाँ पर आपका सहूलियत हो, वहाँ से आप दोनों यहाँ से चूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स है उसको यहाँ पर अपलोड करने होंगे, जिसमें कि पहला में है पासपोर्ट साइज़ आपका फोटोग्राफ, जिसमें कि अस्सी के बी से कम का होना चाहिए, रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। दूसरे में आपका सिग्नेचर, वो भी अस्सी के बी से कम में होना चाहिए। उसके बाद है आपका जो भी आईडी प्रूफ है, आधार कार्ड, आप PAN card, driving licence, passport, इसको यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा और कुछ भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर नहीं अपलोड करना है। बस ये सभी चीज़ आपको क्लिक here to upload पर क्लिक करके आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पर उसको अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद सभी बारी बारी से कर दीजिएगा। उसके बाद आपको पाँच सौ रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करने होंगे, जिसके बाद यहाँ पर आप उसको चेक बॉक्स पर क्लिक कर दीजिएगा। कैप्चा जो आएगा यहाँ पर उसको फिल कर देना है और प्रीव्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करके एक बार आपको आपको चेक कर लेना है कि आप जो भी यहाँ पर डिटेल्स डाले हो सब कुछ सही है कि नहीं है। उस सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है तो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म पे करने होंगे, फ़ी पे करने होंगे, जिसमें कि आपको ऑप्शन आ जाएगा आपका debit card, credit card, net banking के माध्यम से आप अपना पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी पे कर सकते हैं। जैसे पे करोगे उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो मैं डेमो के लिए आपको दिखा दिया, इतना के बाद आप लोग खुद कर सकते हो। और अगर आपको बीच में परेशानी आती है तो आप फॉरवर्ड पासवर्ड करके देखिएगा, अगर होता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, नहीं होता है वो भी बताइएगा। इनसे रिलेटेड कोई भी अपडेट आएगी तो मैं आपको टेलीग्राम पर जरूर से दूंगा, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल से जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। उसका जो लिंक है कमेंट सेक्शन में पिन करके मैंने रख दिया है।
और वहाँ से आपको सभी लेटेस्ट अपडेट नोटिस पीडीएफ मिलती रहती है। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और चैनल पर पहली बार विजिट करें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।